भारत के जंगलों में सात दशक के बाद एक बार फिर से चीते दौड़ेंगे। 1948 में आखिरी बार भारत में चीते दिखे थे। namibia से आने वाले आठ चीतों को मध्य प्रदेश के kuno national park में रखा जाएगा। cheetah दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर, 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये दौड़ सकता है और महज तीन सेकंड में ही संतानवे किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पकड़ सकता है। इस लिहाज से cheetah किसी स्पोर्ट्स कार से भी ज्यादा तेज दौड़ता है। चीते का छोटा सिर, पतला शरीर और लंबी टांगें इसे तेज रफ्तार पकड़ने में मदद देती हैं। भारत में तो चीते को विलुप्त हुए सात दशक से ज्यादा बीत गए हैं, लेकिन namibia से लाए जा रहे आठ चीतों में पांच मादा हैं जबकि तीन नर हैं। चीतों को एक महीने के लिए क्वारंटाइन पीरियड में रखा जाएगा। हिंदुस्तान में सत्तर साल पहले ही चीते को विलुप्त घोषित कर दिया गया था और सत्तर साल से देश में चीते नहीं थे। और ऐसा नहीं है कि अचानक से चीतों को लाया जा रहा है, पचास साल पहले से चीतों को भारत में लाने की कोशिश शुरू हुई थी, जो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जी के जन्मदिन पर पूरी हुई। आगे का वीडियो देखने के लिए पार्ट टू में जाएं।